तभी कालू कौवा आता है, जो एक जूतों की फैक्ट्री में काम किया करता।
ये लो गोरी, आज लौकी लाया हूँ, चने की दाल डाल के बनाना। लौकी, ये भी कोई लाने की चीज़ है, लाना ही था तो कुछ मीठा लाते, जैसे चिड़िया का पति रोज चॉकलेट लाता है। मीठे से पेट थोड़े ना भरता है, पेट तो सब्ज़ी से ही भरता है। कालू, मैं तो कहती हूँ आप उस जूते की फैक्ट्री को इस्तीफा दे दें और टुन्नू के साथ चॉकलेट कंपनी में काम करें। कम से कम चॉकलेट तो खाने को मिलेगी, जूते तो खा भी नहीं सकते। हाँ गोरी, मैं भी जूते सिल सिल के थक गया हूँ, मैं टुन्नू से बात करता हूँ। अच्छा तो कालू, मैं भी आपके साथ चलती हूँ, चले।
ऐसे सलाह कर वो दोनों पति पत्नी रानो चिड़िया के घर जाते हैं। कालू कौवा तो झूठ बोलता है।
टुन्नू यार, रोजी रोटी का सवाल है, मुझे जूतों की फैक्ट्री से निकाल दिया। मगर क्यों कालू, उन्होंने ऐसा क्यों किया? दोस्त, कंपनी घाटे में जा रही थी, इसीलिए काफ़ी सारे वर्करों को निकाला है। मैं तो सोच सोच के परेशान हूँ, मेरे परिवार का क्या होगा। हाँ रानो बहन, अगर कहीं काम न मिला तो हम भूखे मरेंगे, मेरे जग्गू का क्या होगा?
गौरी बहन चिंता ना करें, टुन्नू जी है ना, अपनी फैक्ट्री में बात करेंगे और कालू भैया को वहाँ लगवा देंगे। आप बिल्कुल चिंता ना करें।
हाँ हाँ कालू दोस्त, तुम चिंता ना करो, कल मेरे साथ कंपनी चलना, मेरे बॉस बहुत अच्छे हैं, तुम्हें काम ज़रूर दे देंगे। धन्यवाद टुन्नू दोस्त, मैं यही उम्मीद लेके आया था, मैं कल तैयार रहूँगा।
ऐसे कालू गौरी खुशी खुशी अपने घर चले जाते हैं।
कालू जी, बन ही गई बात, अब तुम रोज ढेर ढेर सारी चॉकलेट लाना, मैं खूब खाऊँगी, अपनी माँ के घर भी भिजवाऊँगी।
ऐसे बातें कर वो दोनों सो जाते हैं। सुबह हो जाती है। कालू कौवा टुन्नू के साथ चॉकलेट कंपनी जाता है।
मालिक जी, मेरे दोस्त को काम की सख्त ज़रूरत है, अगर इसे यह काम मिल जाए तो आपका बड़ा उपकार होगा इसके परिवार पे।
ठीक है, तुम्हारा दोस्त है तो रख लेता हूँ, वरना अब वर्कर की ज़रूरत नहीं थी। लेकिन काम ईमानदारी से करना, शिकायत का कोई मौका न देना।
जी मालिक जी, मैं बहुत बड़ा ईमानदार हूँ, ईमानदारी तो मुझमें कोट कोट के भरी हुई है, शिकायत का एक भी मौका नहीं मिलेगा।
ऐसे कालू कौवे को काम पर रख लिया जाता है। वो एक दो दिन तो ईमानदारी से काम करता, लेकिन बाद में चॉकलेट चुराने लगा था। वो अपने साथ एक थैला लाता, जिसे चॉकलेट से भरकर घर ले जाता।
खाओ गोरी खाओ, जितना मन करे उतना खाओ, चॉकलेट का तो ढेर लगा दूँगा। वाह पति जी, इसीलिए तो आपको जूते की फैक्ट्री से निकलवाया, ताकि मैं खूब चॉकलेट खा सकूँ और बची कुची मिट्ठू तोते को बेच सकूँ। मैंने बात पक्की कर ली है उससे। ठीक है तो पहले बता देती तो ज़्यादा चॉकलेट लाता, अब कल से ज़्यादा ही लाया करूँगा।
ऐसे कालू कौवे को और भी लालच आ जाता है। अब तो वो हर रोज अपना थैला चॉकलेट से भर के लाने लगा था और उसकी पत्नी मिट्ठू तोते को बेचने लगी थी। इस तरह से काफ़ी समय बीत जाता है और चॉकलेट की गिनती में कमी आ जाती है। मालिक कबूतर को शक होने लगता है।
मैनेजर, आज सब वर्कर के थैले चेक करना, लगता है कोई चॉकलेट चुरा के ले जा रहा है। मालिक कबूतर ऐसे बोल ही रहा था, तभी कालू कौवा उनकी बातें सुन लेता है और अपने थैले की सारी चॉकलेट टुन्नू के थैले में छुपा देता है। तलाशी के समय टुन्नू चिड़ा पकड़ा जाता है। टुन्नू, तुमसे ये उम्मीद नहीं थी, मेरी नज़रों के सामने से दूर हो जाओ और कभी अपनी शकल मत दिखाना, चोर कहीं के।
नहीं मालिक जी, मैं कुछ नहीं जानता। मेरे थैले में ये चॉकलेट कहाँ से आई, मुझे कुछ नहीं पता। कृपया मुझे काम से ना निकालें।
टुन्नू चिड़ा ऐसे खूब मिन्नतें करता है, मैनेजर उसकी एक नहीं सुनता और उसे काम से हटा दिया जाता है। टुन्नू जी, मुझे आप पर पूरा विश्वास है, आप ऐसा कोई काम नहीं कर सकते, चोर कोई और ही होगा, वो भी एक दिन ज़रूर पकड़ा जाएगा, फिर मालिक आपको दोबारा बुलाएँगे, आप चिंता ना करें। ऐसे रानो चिड़िया अपने पति को समझा देती है। इधर कालू कौवा अपनी हरकत से कब आ जाने वाला था, वो तो अपनी चोरी जारी रखता। मैनेजर, हमने चोर टुन्नू को तो उसी दिन निकाल दिया, लेकिन कंपनी अब भी घाटे में जा रही है। लगता है असली चोर अभी तक पकड़ा नहीं गया। टुन्नू को शायद हमने गलत निकाल दिया।
हाँ मालिक जी, मैं भी यही सोच रहा हूँ। आज फिर से तलाशी लूँगा और चोर को पकड़ के रहूँगा।
ऐसे वो दोनों सलाह करते हैं। छुट्टी का समय हो जाता है। वो अचानक से सबकी तलाशी लेते हैं। तो चोर तुम कौवे हो और हमने टुन्नू को निकाल दिया। बताओ, टुन्नू के बैग में उस दिन चॉकलेट कहाँ से आई, वरना तुम्हें पुलिस के हवाले कर देंगे।
नहीं मालिक जी, मुझे पुलिस के हवाले मत करना। वो दरअसल मैंने ही टुन्नू के बैग में चॉकलेट रखी थी, क्योंकि मैंने तुम दोनों की बातें सुन ली थी।
तुम्हें जिसने काम पर लगवाया उसी के साथ धोखा किया। निकल जाओ, तुम विश्वास के लायक नहीं हो और आज के बाद कभी अपनी शकल मत दिखाना। ऐसे कौवे को नौकरी से निकाल दिया जाता है और टुन्नू को बकायदा घर से बुलाया जाता है। टुन्नू चिड़ा तो अपनी नौकरी पाकर बहुत खुश था और कालू कौवा तो अपनी पहली नौकरी से भी हाथ धो बैठता है, क्योंकि उसे अब वहाँ पर भी काम पर नहीं रखा जाता। वो बहुत पछताता है। इस बार होली पर कालू गोरी ने अपनी रंगों की दुकान लगाई थी। अब तो गोरी कौवी जहाँ से भी गुजरती, सब पक्षियों से एक ही बात बोलती।
छोटी चिड़िया, रंग खरीदने जंगल से बाहर मत जाना, हमने रंगों की दुकान लगाई है, सब कुछ हमसे ही खरीदना।
हाँ हाँ गोरी बहन, क्यों नहीं, मैं आपसे ही रंग खरीदूँगी। जब पास में ही दुकान है तो दूर क्यों जाना।
हाँ याद रखना, और टुन्नू से भी बोल देना, कहीं वो दूसरी दुकान से रंग ना खरीद ले।
ऐसे गोरी कौवी अपनी दुकान पर चली जाती है।
कालू, मैंने रानो, बुलबुल, मिट्ठू सबसे बोल दिया है, वो हम ही से रंग खरीदेंगे।
ठीक है तो गोरी, मैं जल्दी जल्दी रंगों में लाल मिट्टी मिला देता हूँ, वो किसी भी वक्त आ सकते हैं।
ऐसे बोलकर कालू कौवा रंगों में मिट्टी मिला लेता है। तभी उनकी दुकान पर एक कबूतर आता है। कालू, मुझे दो सौ रुपए के गुलाल दे दो, मेरी पत्नी मायके जा रही है तो उसी के साथ भेजने हैं।
क्या कबूतर 200 के रंग कम से कम 500 के रंग रखो। अगर होली खेलते हुए रंग खत्म हो गए तो आपकी क्या इज़्ज़त रहेगी? सब तुम्हें कंजूस कहेंगे।
ऐसा है तो गोरी, आप पाँच सौ के ही दे दें, ससुराल में इज़्ज़त कम नहीं होनी चाहिए। फिर कालू कौवा कबूतर को पाँच सौ रुपए के गुलाल दे देता है। कबूतर तो वो मिट्टी वाले रंग लेके अपने घर चला जाता है।
देखा कालू, इसे कहते हैं तेज दिमाग। पहले ही दिन ग्राहक से पाँच सौ रुपए बना लिए। हाँ गोरी, अगर ऐसे ही रंग बेचेंगे तो सारे कलर जल्दी ही खत्म हो जाएँगे। मैं एक काम करता हूँ, सारे कलरों में दोगुनी मिट्टी मिला देता हूँ, किसी को कुछ पता नहीं चलता। हाँ कालू, लगता है इस होली हम पक्के अमीर हो जाएँगे, क्योंकि चोरी पकड़ने की कोई गुंजाइश ही नहीं बची।
इस तरह से कालू गोरी लालच में आ जाते हैं और अपने रंगों में ढेर सारी मिट्टी मिला लेते हैं।
मिट्ठू जी, आप कहीं और से कलर ना लाना, अपनी पड़ोसन गोरी ने रंगों की दुकान खोली है। क्या कहा? उन कौवों ने रंगों की दुकान खोली है। वो बहुत बदमाश हैं, बिना बेईमानी के कोई काम नहीं करते। मैं उनसे रंग नहीं खरीदूँगा। पति जी, अब रंगों में क्या ही बेईमानी, आप खरीद लेना, गोरी ने खास कर कहा है। अगर कहीं और से लाए तो उन्हें बहुत बुरा लगेगा। तुम कहती हो तो चला जाता हूँ, लेकिन वो विश्वास के काबिल नहीं है।
ऐसे मिट्ठू तोता भी कौवों की दुकान पर चला जाता है।
आओ आओ मिट्ठू तोता, बताओ कितने के रंग दूँ? नहीं नहीं, पहले आप मुझे रंगों की जाँच करवाएँ, मैं तभी रंग लूँगा। मिट्ठू, क्या तुम्हें हम पर जरा भी विश्वास नहीं है? अब आप ही बताएँ, रंगों के साथ हम क्या कर सकते हैं?
मिट्ठू तोता सोच में पड़ जाता है।
वैसे बात तो सही है इन कौवों की। ठीक है कालू, मुझे पचास रुपए के गुलाल और पचास के ही रंग दे दो।
फिर कालू कौवा जल्दी से उसे सौ रुपए के रंग और गुलाल दे देता है। मिट्टू वहाँ से चला जाता है।
बस सौ रुपए के रंग खरीदे हैं, अकड़ तो ऐसे दिखा रहा था जैसे पूरी दुकान खरीद लेगा।
अरे गोरी बहन, मुझे हज़ार रुपए के रंग दे दो। लाल, हरा, पीला और गुलाबी, मुझे सब रंग दे दो।
अरे वाह मुनमुन, आप इतने सारे रंग खरीद रही हो, क्या बात है। सबको ऐसे ही रंग खरीदने चाहिए, आखिर साल में एक बार ही आती है होली।
नहीं कालू भैया, इतने सारे रंग मैं कभी नहीं खरीदती। वो दरअसल इस बार सारे रिश्तेदार मेरे घर होली मनाने आ रहे हैं, इसलिए मैं इतने सारे रंग खरीद रही हूँ। ऐसे बोलकर मुनमुन हज़ार रुपए दे देती है और अपने रंग के थैले लेकर वहाँ से चली जाती है।
सोचो कालू, हमारे पड़ोसियों के घर भी ऐसे रिश्तेदार आते तो हमारी कितनी बिक्री होती।
गोरी, कोई होली खेलने आए या ना आए, हमें क्या, हमारे रंग तो बिछ ही जाएँगे।
ऐसे कालू गोरी अपने मिट्टी वाले कलर खूब जोरों से बेच रहे थे और किसी को कुछ भी पता नहीं चलता। मम्मा, मेरे सब दोस्तों की मम्मा ने रंग खरीद लिए, अब आप भी चलें। हाँ बेटी, मैं कुछ कामों में ज़्यादा ही व्यस्त होगी, आप चलें, हम कालू गोरी से अभी रंग खरीद कर लाते हैं। फिर वो दोनों माँ बेटी कौवों की दुकान पर पहुँच जाती हैं। कालू भैया, मुझे बीस बीस रुपए के रंग और गुलाल दे दो।
बस चिड़िया, चालीस रुपए का ही सामान लोगी, कम से कम सौ रुपए का तो लो।
कालू भैया, मेरे पास सौ रुपए नहीं है, मेरे पास चालीस रुपए ही है।
रानो चिड़िया, तुम ही सोचो, बीस रुपए का क्या आएगा, कम से कम सौ रुपए का तो लेना ही पड़ेगा।
गोरी बहन, हिसाब लगा के मुझे बीस रुपए का ही गुलाल तोल दे। पिछली बार बीस का पचास ग्राम आया था, अब कम से कम दस ग्राम ही दे दो, मेरे पास ज़्यादा पैसे नहीं है।
कालू, इस गरीब चिड़िया के मुँह ना लगे, दे भी दे दस ग्राम गुलाल, वरना ये ऐसे ही टाइम खराब करती रहेगी, और भी तो ग्राहक आ रहे हैं।
फिर कालू कौवा चिड़िया को दस ग्राम गुलाल तोल देता है। ये क्या कालू भैया, बस इतना सा ही, ये तो दस ग्राम हो ही नहीं सकता।
चिड़िया, तुम्हारे सामने ही तो तोला है, चाहो तो तराजू को चेक कर लो।
चिड़िया कौवों की तराजू देखती है, मगर कुछ नहीं मिलता। फिर वो गुलाल की थैली देखती है। हम्म वज़न तो दस ग्राम ही लगता है ये, लेकिन इतना थोड़ा क्यों है, जबकि गुलाल तो हल्का होता है और कहीं ज़्यादा भी चढ़ता है। अच्छा तो अब समझ आया, इसमें इन्होंने मिट्टी मिला रखी है।
अब जाती हो या यहीं खड़ी खड़ी टाइम वेस्ट करती रहोगी? जल्दी जाओ, ग्राहक तुम्हारे पीछे खड़े हैं।
गोरी, मैं जान गई हूँ, तुमने गुलाल में ढेर सारी मिट्टी मिला रखी है, जिस कारण ये थोड़ा ही चढ़ता है।
चिड़िया, हम पे झूठा इल्ज़ाम मत लगाओ, हम पूरी ईमानदारी से रंग बेच रहे हैं। अब जाओ यहाँ से, वरना त्योहार के दिन भी लड़ाई हो जाएगी।
हाँ जाती हूँ, मुझे नहीं लेने आपके मिट्टी वाले रंग। चलो गुड़िया, हम कहीं और से ले लेंगे, इन्होंने तो सारी मिट्टी मिला रखी है। चिड़िया की ये बात बाकी ग्राहक पक्षी भी सुन लेते हैं। क्या कहा बेटी, इन कौवों के रंग में मिट्टी मिली हुई है, जरा हमें बताओ, हमें तो दिखाई भी नहीं देता। हाँ माँ जी, इन कौवों ने मिट्टी मिला रखी है, अगर विश्वास नहीं है तो आप किसी और से दिखवा लें। चिड़िया ऐसे बोल ही रही थी, तभी वहाँ पर मुनमुन अपने रंग लेकर आती है। कालू भैया, मुझे तो दुकान में ठीक से नज़र नहीं पड़ा, लेकिन आज घर पे खोल कर देखे तो सारे रंगों में मिट्टी मिली है। मुझे नहीं चाहिए आपके रंग, मेरे पैसे वापस करो। हाँ हाँ कौवो, मेरे रंग भी वापस करो। तुम्हें क्या लगा किसी को पता नहीं चलेगा? मेरी पत्नी ने ये रंग अपने मायके से भिजवाए हैं, इनमें ढेर सारी मिट्टी मिली है। अब जल्दी से मेरे पैसे दो, वरना मार खाओगे। कालू कौवा तो डर जाता है और जल्दी जल्दी सबके पैसे वापस करता है। अब तो उसके मिट्टी वाले रंग कोई भी नहीं खरीदता।
कालू, इस बार सब कुछ तुम्हारी वजह से हुआ है। अगर थोड़ी मिट्टी मिलाते तो किसी को पता नहीं चलता। सब गड़बड़ तुमने की है। हाँ गोरी, जैसे तैसे तो ये रंग खरीदे थे और ज़्यादा लालच करके वो भी मिट्टी में मिला दिए। अब इन्हें कोई नहीं खरीदेगा। हम कमाने की जगह बर्बाद हो गए।
इस तरह से कालू गोरी बहुत पछताते हैं। अगर ईमानदारी से कमाते तो थोड़ा मुनाफा कमा ही लेते, मगर अपने लालच के चलते सब बिगाड़ लिया था, क्योंकि उनकी दुकान का नाम खराब हो चुका था और कोई भी पक्षी उनकी दुकान पर नहीं आता। इस तरह से कालू गोरी को अपने लालच की सजा मिलती है। आपका धन्यवाद। वो छोटी चिड़िया बहुत समझदार थी। वो मेहनत करने से भी बिल्कुल नहीं घबराती। उस दिन तेज गर्मी थी, जब छोटी चिड़िया अपने बच्चों के लिए भोजन खोज रही थी। चलो अच्छा ही हुआ, जो जल्दी से ये फल मिल गया। अब जल्दी जल्दी घर जाती हूँ, उसे जोरों की भूख लगी होगी। चिड़िया ऐसे वो फल अपनी चोंच में दबाती है और वापस से अपने जंगल लौट आती है। चिड़िया के पास ही दो बदमाश कौवे भी रहा करते।
कालू, कुछ करें, कोई दाना ढूंढ कर लाएँ, वरना हम भूखे मर जाएँगे। बाहर बहुत गर्मी है, मैं नहीं जाऊँगा और वैसे भी मुझे नहीं आता दाना वाना ढूंढना।
घोंसले से बाहर पैर रखते ही गर्मी से बुरा हाल हो रहा था। ऐसे वो दोनों पति पत्नी अपने घोंसले में बैठ जाते हैं। तभी गोरी की नज़र चिड़िया पर जाती है।
मिल गया कालू, हमें भोजन मिल गया। कहाँ है कहाँ है गोरी, मुझे क्यों नहीं दिखता? वो देखो, चिड़िया फल लेकर इसी तरफ़ आ रही है। तुम एक काम करो, तेज उड़ते हुए चिड़िया को टक्कर मार दो। जैसे ही फल नीचे गिरेगा, मैं उठा के भाग जाऊँगी।
फिर कालू कौवा बहुत तेज उड़ता है और जानबूझकर चिड़िया से टकरा जाता है। बेचारी चिड़िया का फल गिर जाता है। नीचे बैठी गोरी कौवी झट से फल लेकर भाग जाती है। कालू कौवे, देखकर नहीं उड़ सकते, तुम्हारी वजह से मेरा फल नीचे गिर गया।
हाँ तो तुम्हारा फल नीचे ही तो गिरा है, मैंने खाया तो नहीं, यहीं कहीं ढूंढ लो, मिल जाएगा।
ऐसे बोलकर कालू कौवा वहाँ से चला जाता है। चिड़िया अपना फल खूब ढूंढती है, मगर उसे फल नहीं मिलता। वो दुखी मन से दोबारा भोजन की तलाश में चली जाती है।
गोरी, कहाँ छुपा दिया फल को? कहीं पूरा खा तो नहीं गई? नहीं नहीं, मरो मत, शांत रहो, मैंने आधा ही फल खाया है, ये लो तुम्हारे हिस्से का फल।
कालू कौवा बड़े शौक से चिड़िया का फल खाता है।
पता नहीं चिड़िया को ही ऐसे स्वादिष्ट फल कहाँ से मिल जाते हैं, मज़ा आ गया फल खा के। कालू, हम गर्मी गर्मी ऐसे ही चिड़िया का फल खाएँगे। वो ठहरी एक छोटी कमज़ोर चिड़िया, हमारा कुछ भी नहीं बिगाड़ पाएगी।
और अगर ज़्यादा चपड़ चपड़ की तो मैं दो लगाऊँगा उसके।
अब कालू गौरी ऐसा ही करने लगे थे, जैसे ही चिड़िया कोई भी फल लेकर आती तो कौवे बड़े चालाकी से उसे छीन लेते। आज मैं अपना भोजन लेकर कालू गौरी के रास्ते से नहीं जाऊँगी, वो मेरा मेहनत से लाया हुआ दाना छीन लेते हैं। आज मैं लंबे रास्ते से जाऊँगी। फिर चिड़िया अपना भोजन लेकर दूसरे रास्ते से घर चली जाती है। कालू कौवा और गौरी कौवी चिड़िया के आने का बेसब्री से इंतज़ार कर रहे थे।
आज कहाँ जाके मर गई ये चिड़िया, जो दाना लेकर अभी तक नहीं लौटी। हो सकता है आज चिड़िया को दाना देर से मिला हो, आएगी तो इसी रास्ते से, बच के कहाँ जाएगी।
हम्म अब पता चलेगा इन शैतान कौवों को जब भूख से मरेंगे, मेरे भरोसे दाना भी नहीं खोजते। चिड़िया अपने घर आ चुकी थी, वो अपने बच्चों को भोजन खिला देती है। इधर कौवे तो भूखे बैठे थे।
गोरी, अब तो अंधेरा भी होने लगा है, ऐसी भी कहाँ रह गई ये चिड़िया। कालू, मुझे लगता है आज चिड़िया ने हमें बुद्धू बना दिया, वो दूसरे रास्ते से अपने घर चली गई है और हम बेकार ही उसकी राह देख रहे हैं। अगर ऐसा हुआ तो मैं छोड़ूँगा नहीं छोटी चिड़िया को, मैं अभी देख के आता हूँ।
फिर कालू कौवा भागा भागा चिड़िया के घर जाता है, वो खिड़की से देखता है।
सौतिर चिड़िया हमें बुद्धू बनाकर चैन से सोई हुई है, आने दो कल को, अच्छा सबक नहीं सिखाया तो मेरा नाम भी कालू कौवा नहीं।
ऐसे गुस्से में कालू कौवा वापस लौट जाता है। सुबह हो जाती है। आज वो दोनों भी उसी रास्ते में बैठे हुए थे जहाँ से चिड़िया अपने घर आने वाली थी। आज मैं अपने बेटे के लिए केले लेकर जाऊँगी, इसलिए मुझे दूर जाना होगा। केला खाकर मेरा बेटा बहुत खुश होगा। ऐसे छोटी चिड़िया केले लेने दूर चली जाती है। दोनों कौवे उसके इंतज़ार में बैठे हुए थे।
कालू, लगता है छोटी चिड़िया बहुत चालाक होगी है, कहीं आज भी दूसरे रास्ते से घर तो नहीं चली गई। अगर आज भी ऐसा हुआ तो मैं उस चिड़िया को छोड़ूँगा नहीं। चलें जल्दी चिड़िया के घर चलें।
ऐसे बातें कर वो दोनों चिड़िया के घर चले जाते हैं। वो चिड़िया को घर में ना देखकर वापस लौट रहे थे। तभी चिड़िया भी केले लेकर आ ही जाती है। कालू गोरी, तुम दोनों मेरे घर के बाहर क्या कर रहे हो? कहीं कोई नई शैतानी तो नहीं करने आए?
देखो चिड़िया, सीधे सीधे से बोल रही हूँ, चुपचाप ये केले हमें दे दो, वरना ठीक नहीं होगा।
क्यों क्यों दे दूँ मैं अपना भोजन तुम्हें? तुम बुरे कौवे हो, दिन भर ठाठ से रहते हो, खुद से दाना क्यों नहीं लाते?
एक तो हमें कल तेरी वजह से भूखा सोना पड़ा, लेकिन आज नहीं सोएँगे हम भूखे। रुको, मैं अभी बताता हूँ।
इतना बोलकर कालू कौवा चिड़िया के सर पे ज़ोर से लाठी मारता है और चिड़िया के केले लेकर भाग जाता है। उसका बेटा कुकू भी बाहर आ जाता है। मम्मा मम्मा को मारा, उन बुरे कौवों ने मेरी मम्मा को मारा। मम्मा, आपके सर से तो खून निकल रहा है। मैं अभी जंगल जाता हूँ और आपके लिए काले गुलाब लेकर आता हूँ। ऐसे बोलकर चिड़िया का बेटा काले गुलाब लाने जंगल चला जाता है, लेकिन उसको कहीं भी काले गुलाब नहीं मिलते। तभी एक बूढ़ी पक्षी उसे अपने पास बुलाती है। बूढ़ी माँ जी, मेरी मम्मा को सर से खून निकल रहा है, आप बता सकती हैं काला गुलाब मुझे कहाँ मिलेगा? छोटे बच्चे, इस मौसम में काला गुलाब तो नहीं मिलेगा, लेकिन मेरे पास दवा है, आप मुझे अपनी माँ के पास ले चले, मैं सब ठीक कर दूँगी। फिर कुक्कू उस बड़ी पक्षी को अपने साथ ले आता है। बूढ़ी पक्षी चिड़िया के सर पे दवा लगाती है। दवा लगाते ही खून बहना बंद हो जाता है। वो बुरे कौवों की सारी बातें बूढ़ी माँ जी को बता देती है। चिंता मत करो बेटी, ये केले के जादुई बीज हैं, इनसे तुम केले के पेड़ उगाओ और खुश रहो। उन बुरे कौवों को भी सजा मिल जाएगी। ऐसे बोलकर बूढ़ी पक्षी वहाँ से चली जाती है। फिर चिड़िया अपने बेटे के साथ वो केले के बीज अपने आँगन में बो देती है। कुछ ही दिनों में केलों के पेड़ बड़े हो जाते हैं और ढेर सारे केले लगने लगते हैं। कालू गोरी तो भागते हुए चिड़िया के पास आते हैं।
बहुत बहुत भूख लगी है, आज मैं ये पूरे केले खा जाऊँगी। हाँ, जितना मन करे खा लो, चिड़िया से डरने की कोई ज़रूरत नहीं।
ऐसे वो दोनों पति पत्नी केले खाते हैं। चिड़िया अपने बेटे के साथ उन बुरे कौवों से डर रही थी। वो उन्हें जरा भी मना नहीं करती।
थू थू, ये भी कोई केले हैं, नीम से भी ज़्यादा कड़वे। सही कहा, सही कहा गोरी, ये केले नहीं कड़वा नीम है। चिड़िया, तुम कैसे ये कड़वे केले खाती हो?
बुरे जालम कौवों, ये केले बहुत मीठे हैं, अब भागो यहाँ से। ये तुम दोनों को हमेशा कड़वे ही लगेंगे और हमारे लिए मीठे। अब भागो यहाँ से, तुम्हारा यहाँ कोई काम नहीं।
अब चलो गोरी, हमारी फूटी किस्मत, एक केला भी नहीं खा सकते।
कालू गोरी को बिना केला लिए जाते देख वो छोटी चिड़िया बहुत खुश होती है और उस बड़ी पक्षी का धन्यवाद करती है। कौवों को भी अपने बुरे कामों की सजा मिलती है। आपका धन्यवाद। प्लीज।